पहले से महंगाई की मार झेल रहे लोगों को एक और झटका लगा है। Bihar में Sudha दूध के दाम में वृद्धि कर दी गई है। Sudha दूध और डेयरी प्रोडक्ट बेचने वाली संस्था Bihar राज्य दुग्ध सहकारी संघ लिमिटेड ने सभी प्रकार के दूध के दाम में वृद्धि का ऐलान कर दिया है। 24 अप्रैल से लोगों को बढ़ा हुआ दाम देना होगा। Bihar राज्य दुग्ध सहकारी संघ लिमिटेड द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक Sudha डेयरी का दूध 24 अप्रैल से दो से तीन रुपये प्रति लीटर महंगा हो जाएगा। Bihar राज्य दुग्ध सहकारी संघ लिमिटेड ने कहा है कि दूध उत्पाद करने वाले लोगों का पैसा बढ़ाया जा रहा है। इसके कारण दूध की कीमतों में वृद्धि की गई है। कॉम्फेड के अधिकारियों ने बताया कि Sudha फुल क्रीम दूध की कीमत अब उनसठ के बजाय बासठ रुपये होगी। 24 अप्रैल से टोन्ड मिल्क की कीमत उनचास रुपये लीटर होगी। Sudha गाय का दूध अब बावन रुपये प्रति लीटर के दर से मिलेगा तो वहीं पर सभी तरह के दूध में दो रुपये से तीन रुपये की बढ़ोतरी की गई है। दूध की कीमत बढ़ने से फिर से बिहारवासियों को महंगाई का सामना करना पड़ेगा। Bihar में दूध और दूध के प्रोडक्ट में सबसे ज़्यादा बिक्री Sudha डेयरी की होती है। दाम में वृद्धि से किचन का बजट बढ़ेगा।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.